Welcome to SSC maker. आज है तीन फरवरी 2021 और तीन फरवरी से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आप लोग को बताऊंगी। तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा। लास्ट में मैं क्वेश्चन भी पूछूंगी जिसका आंसर आप लोग को कहाँ पर, जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में लिखना है। I hope सभी करेक्ट आंसर लिखेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक चीज़ याद दिला दूं कि भाई जैसा कि आप सभी को पता है, हमारी पूरी टीम ने एक स्पेशल E-book को लॉन्च किया है जिसमें 1500 से ज़्यादा क्वेश्चंस का कंपाइलेशन है। ठीक है, साइंस की अगर हम लोग बात करें तो साइंस के इसमें 20 सेट दिए हुए हैं, जनरल अवेयरनेस के भी 20 सेट दिए हुए हैं, जीएस वन लाइनर के 25 सेट का कंपाइल किया हुआ है। मैथ्स और रीजनिंग की बात करें तो 110 और 100 मोस्ट इंपॉर्टेंट, साथ में मोस्ट रिपीटेड क्वेश्चंस का कंपाइलेशन है जो आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। चाहे आपका ntpc का एग्जाम हो, चाहे Group d का एग्जाम हो, चाहे SSC का कोई भी एग्जाम हो, लाइक SSC CHSL हो, ठीक है, CHSL, CGL और IB का कोई भी एग्जाम हो, मतलब कोई भी वन डे एग्जाम है, सभी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है E-book, E-book होने वाली है। ठीक है, और इसको बाय करने के लिए आप लोग को क्या करना होगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप लोग डायरेक्टली बाय कर सकते हैं। ठीक है, इसके प्राइस की अगर हम लोग बात करें तो इसका प्राइस है फोर्टी नाइन रुपीज़, बहुत ज़्यादा इसका नॉमिनल प्राइस है, तो I hope इसको सब लोग परचेज कर लेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन की हम लोग अगर बात करें तो खाद्य एवं पेय पदार्थों की श्रेणी में पश्चिम भारत के लिए पावर वुमेन अवार्ड 2020 किसने जीता? तो इसके करेक्ट आंसर की अगर हम लोग बात करें तो सोनल बमरे, बमेरचा, सोनल बमेरचा इसका करेक्ट आंसर है। ठीक है, सोनल बमेरचा इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। अब क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भाई पावर वुमेन अवार्ड 2020 किन के द्वारा जीता गया, तो इसका करेक्ट आंसर होगा सोनल बमेरचा। और अगर यहाँ पर हम लोग बात करें खाद्य एवं पदार्थों की श्रेणी में पश्चिम भारत की तरफ से, ठीक है, टाइम्स ऑफ इंडिया ग्रुप के द्वारा मुंबई में आयोजित कार्यक्रम में सोनल को यह पुरस्कार दिया गया। उन्हें यह पुरस्कार लोगों के स्वास्थ्य को ध्यान में रखकर अपने रेस्टोरेंट में खाद्य एवं पेय पदार्थों को उपलब्ध कराने के लिए दिया गया। साथ में अगर हम लोग बात करें जो सोनल है वे कई शहरों में रेस्टोरेंट चलाती हैं, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा वो फेमस हैं। इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर है डी। चलिए मूव करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की साइड। लेकिन उससे पहले आज के वीडियो के लाइक के टारगेट की अगर हम लोग बात करें तो आज के वीडियो के लाइक का टारगेट क्या है? आज के वीडियो के लाइक का टारगेट है 2000 प्लस लाइक्स। I hope ये टारगेट सभी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव करने का ट्राई करेंगे। चलिए मूव करते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, तटरक्षक बल की स्थापना कब हुई? तो यहाँ पर बात करें तटरक्षक बल की स्थापना की बात हमने क्यों पूछी, तो इसका करेक्ट आंसर सबसे पहले मैं आपको बता दूं 1977, 1 फरवरी 1977 को की गई थी। इस साल 2021 में 45वां स्थापना दिवस मनाया था तटरक्षा, तटरक्षक बल ने। ठीक है, फोर्टी फिफ्थ ये मतलब फोर्टी फिफ्थ दिवस मनाया था तटरक्षक बल ने, कब? एक फरवरी को। तो इसका मतलब है एक फरवरी 1977 को इसकी स्थापना की गई थी। अगर यहाँ पर हम लोग बात करें तो इसका मकसद भारत के तटीय क्षेत्रों की सुरक्षा को सुनिश्चित करना, साथ में युद्ध के दौरान भारतीय नौसेना की सहायता करना। ठीक है, यह रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत है, अंतर्गत आता है, ये भी आपको पता ही है। डिफेंस मिनिस्टर कौन है मैं बहुत बार बता चुकी हूँ, आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा फटाफट से। ठीक है, वीडियो को पॉज करके। अगर यहाँ पर बात करें हम लोग 1977 में अपनी स्थापना के बाद भारतीय तटरक्षक बल ने दस हजार से अधिक लोगों की जान बचाई। ठीक है, तो इसके करेक्ट आंसर की अगर हम लोग बात करें 1977 इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। डिफेंस मिनिस्टर का नाम आप लोग को कहाँ पे लिखना है, कमेंट बॉक्स में लिखना है। चलिए देखते हैं आज का अगला क्वेश्चन। पिंक परेड 2.0 का आयोजन किस राज्य में किया गया? तो अगर यहाँ पर हम लोग बात करें पिंक परेड, ठीक है, तो पिंक परेड का आयोजन किस राज्य में किया गया? राज्य कौन सा है? बिहार। जी हाँ, बिहार के राज्य में पिंक परेड 2.0 का आयोजन किया गया। साथ में अगर मैं आपको बता दूं कि भाई हाल फिलहाल में बिहार के पटना साइंस कॉलेज में पिंक परेड 2.0 का उद्घाटन किया गया और यह अभियान जो है एक महीना चलने वाला है, इसलिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये बन जाता है। ठीक है, इस परेड का जो आयोजन है वो गुलमोहर मैत्री के द्वारा किया गया है। ठीक है, और अगर यहाँ पर बताएं हम लोग तो गुलमोहर मैत्री महिलाओं के स्वास्थ्य और उससे जुड़े जागरूकता अभियान को लेकर एक सजग संस्था है जो बिहार राज्य में विगत 10 वर्षों से कार्यरत है। अगर मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि भाई ये क्यों हुआ है, तो जो ब्रेस्ट कैंसर होता है उसके प्रति अवेयर करने के लिए ये मनाया गया है, ये अभियान चलाया गया है। किस नाम से? Pink parade. Pink parade 2.0 मतलब स्पेशली फॉर गर्ल्स। चलिए मूव करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की साइड। और हाँ, यहाँ पर बात हुई है बिहार की, तो बिहार के गवर्नर और सीएम का नाम आप लोग को कहाँ पे लिखना है, फटाफट से कमेंट बॉक्स में वीडियो को पॉज करके लिख दीजिए। चलिए मूव करते हैं आज के नेक्स्ट क्वेश्चन की साइड। नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें बिहार से रिलेटेड, ये भी क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कहता है भाई, बिहार संवाद यात्रा की शुरुआत कहाँ से की गई? तो इसका करेक्ट आंसर है सिताब दियारा। ये कहाँ पर है? ये जो सारण जिला है ना, मैं बता दूं आपको, सारण जिले में स्थित सिताब दियारा से की गई, जो कि लोकनायक जयप्रकाश नारायण की जन्मभूमि है। तो इस चीज से आपके लिए क्वेश्चन बन जाते हैं कि भाई लोकनायक जयप्रकाश नारायण की जन्मभूमि कौन सी है? सिताब दियारा। सिताब दियारा जो कहाँ पर स्थित है? सारण जिले में, बिहार के। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें हाल फिलहाल में जल पुरुष डॉक्टर राजेंद्र सिंह ने भारत पुनर्निर्माण अभियान के तत्वाधान में बिहार संवाद यात्रा की शुरुआत की, जो कि 12 फरवरी कब तक चलेगी, ये भी इम्पोर्टेंट बात है कि भाई कब तक चलेगी, 12 फरवरी तक ये चलने वाली है। ठीक है, साथ में अगर यहाँ पर हम लोग बात करें भाई जलवायु परिवर्तन लोक शासन की संकल्पना, नफरत के बदले अहिंसा की ताकत, गरीबी उन्मूलन आदि इस संवाद यात्रा के कुछ प्रमुख मुद्दे भी हैं।
ठीक है, जल पुरुष डॉक्टर राजेंद्र सिंह रमन मैगसेसे पुरस्कार से सम्मानित प्रसिद्ध पर्यावरणविद हैं। तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर बन जाता है आपका शताब्दी आरा। चलिए मूव करते हैं आज के अगले क्वेश्चन की साइड। किस राज्य में भूगर्भ जल पोर्टल को आरंभ किया गया? इमेज देखकर ही आप लोग समझ गए होंगे बहुत अच्छी तरीके से। इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है? इसका करेक्ट आंसर है जी हाँ, हमारा प्यारा सा यूपी। एनीवेज, प्यारा तो पूरा भारत ही है। ठीक है, यहाँ पर अगर हम लोग बात करें उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन? योगी आदित्यनाथ जी ने भूगर्भ जल पोर्टल का वर्चुअल तरीके से लोकार्पण किया। साथ में अगर हम लोग यहाँ पर बात करें उत्तर प्रदेश सरकार के भूगर्भ जल विभाग का एक वेब पोर्टल भी है। उत्तर प्रदेश भूगर्भ जल प्रबंधन एवं विनियमन अधिनियम 2019 के आधार पर भूगर्भ जल विभाग ने इस पोर्टल का विकास भी किया। साथ में यहाँ पे मैं बताऊं आपको, जल के व्यावसायिक उपयोग के लिए इस वेब पोर्टल पर ऑनलाइन ही पंजीकरण कराना होगा। वैसे ही सारी चीज़ें हम लोग ऑनलाइन करा रहे थे और कोरोना ने और ज़्यादा ऑनलाइन करा दिया <laughs> चीज़ों को। ठीक है, इसके अलावा जल के औद्योगिक व वाणिज्यिक उपयोग के लिए ऑनलाइन पंजीकरण पंजीयन के साथ ही अनापत्ति प्रमाण पत्र मतलब NOC, not objection certificate भी प्राप्त करना होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? इसका करेक्ट आंसर बन जाता है उत्तर प्रदेश। चलिए देखते हैं आज का अगला प्रश्न। हुआलोंग वन किस देश का नाभिकीय रिएक्टर है? तो यहाँ पर बात हुई है किसकी, एक रिएक्टर के बारे में, नाभिकीय रिएक्टर के बारे में। तो ये कौन सी कंट्री का है? ये है चीन का। जी हाँ, वैसे ही फादर ऑफ द कोरोना सबको पता ही है, चीन सबको पता ही होना चाहिए। ठीक है, origin origin place of the corona. ठीक है, तो इसलिए चीन के बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन आएगी वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ में यहाँ पर बात हो रही है हुआलोंग वन, पूछा जा सकता है कि भाई ये क्या चीज़ है, नाभिकीय रिएक्टर है, कहाँ का है, चीन का है। अब इसके बारे में जान लेते हैं। चीन के हुआलोंग वन नाभिकीय रिएक्टर ने वाणिज्यिक संचालन को शुरू किया, इसीलिए अभी फिलहाल ये सुर्खियों में है। ठीक है, ये third generation pressurised water nuclear reactor है। साथ में अगर यहाँ पर हम लोग बात करें, चीन अब अमेरिका, फ्रांस, रूस जैसे देशों के समूह में भी शामिल हो चुका, जिसके पास third generation nuclear power technology है। ठीक है, साथ में मैं आपको बता दूं भाई, हुआंग लोंग जो है, हुआलोंग वन रिएक्टर साठ सालों तक, कितने सालों तक, साठ सालों तक कार्य करेगा। ये आप इमेज इसकी, इस वाले रिएक्टर की इमेज आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं। चलिए देखते हैं आज का अगला प्रश्न क्या कहता है। प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना डैश है। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो इसका करेक्ट आंसर क्या बन जाता है, हाँ जी, मैं आपको बता दूं ये केंद्र प्रायोजित योजना है, ठीक है, ये केंद्र प्रायोजित एक योजना है, ठीक है। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें क्यों ये सुर्खियों में है, हाल फिलहाल में मैं आपको बताऊं केंद्रीय बजट 2021 में वित्त मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन जी। उन्होंने हमारा यूं ये बजट को प्रस्तुत किया, जिसके बारे में हमने कल सारे क्वेश्चंस कर लिए थे, मेरे ख्याल से सबको याद हो गए होंगे। एनीवेज, उन्होंने ही प्रधानमंत्री आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना की घोषणा करी बजट सेशन में, और यह एक केंद्र प्रायोजित योजना है, यानी इस योजना की फंडिंग केंद्र और राज्य दोनों मिलकर करने वाले हैं, ठीक है। अगर यहाँ पर हम लोग बात करें इस योजना के लिए छः वर्षों में लगभग लगभग चौंसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ का रुपए, एक सौ अस्सी करोड़ रुपए को खर्च किया जाएगा। इससे प्राथमिक, द्वितीयक एवं तृतीयक स्वास्थ्य प्रणालियों की क्षमता भी विकसित होगी। साथ में अगर मैं बता दूं तो इससे मौजूदा राष्ट्रीय संसाधन मजबूत होंगे और नए संसाधनों का निर्माण भी किया जाएगा, जिससे नई और उभरती बीमारियों की भी पहचान होगी और आसानी से इलाज किया जा सकेगा। यहाँ आप इमेज में देख पा रहे हैं सारी चीज़ें लिखी हुई हैं। मैं फिर से आपको बता दूं कि भाई सत्रह हज़ार सात सौ अट्ठासी ग्रामीण और ग्यारह हज़ार चौबीस शहरी स्वास्थ्य केंद्रों को सहायता मिलेगी। साथ में बात करें ग्यारह राज्यों के सभी जिलों, कितने तैंतीस सौ बयासी ब्लॉक सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में इंटीग्रेटेड सामुदायिक प्रयोगशालाएं होंगी। साथ में ये सारी चीज़ें आप लोग पढ़ सकते हैं। पूरा का पूरा डेटा मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के एक डॉक्यूमेंट के फ्रेम में मुझे मिला, फ्रेम में मिला, तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर करना जरूरी समझा। चलिए देखते हैं आज का अगला प्रश्न क्या कहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की हम लोग अगर बात करें तो मेरे ख्याल से बहुत ये फेमस क्वेश्चन होना चाहिए, सबको पता भी होना चाहिए। क्वेश्चन क्या कहता है, बात करते हैं। हर घर पानी हर घर सफाई मिशन किस राज्य में लॉन्च किया गया? तो इसके करेक्ट आंसर की बात करें पंजाब इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। यहाँ पर हम लोग बात कर रहे हैं हाल फिलहाल में पंजाब के मुख्यमंत्री कौन? कैप्टन अमरिंदर सिंह। उन्होंने हर घर पानी हर घर सफाई मिशन को लॉन्च किया। साथ में यह मिशन 2022 तक सभी ग्रामीण घरों में सौ प्रतिशत सौ प्रतिशत पाइप से जलापूर्ति के लक्ष्य को भी पूरा करने के सरकार के अभियान का हिस्सा है। ठीक है, अगर यहाँ पर हम लोग बात करें कुछ तीन चार चीजें हैं, मतलब इस योजना के तीन घटक हैं। कौन कौन से हैं इसमें? मोगा जिले के पिचासी गांव, पंजाब में एक मोगा जिला है, वहाँ के पिचासी गांव शामिल हैं। इसमें एक सौ बहत्तर गांव के लिए एक सौ चवालीस नई जल आपूर्ति योजनाएं भी इंक्लूड हैं। साथ में अगर हम लोग बात करें तो इसमें एक सौ इक्कीस आर्सेनिक और आयरन हटाने वाले प्लांटों को भी इंक्लूड किया गया है। ठीक है, तो ये तीन मुख्य घटक हैं इस वाली योजना के, ये मतलब ये मिशन के। और ये मिशन कहाँ पर स्टार्ट किया गया है? पंजाब में। किन के द्वारा? पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह जी के द्वारा ये लॉन्च किया गया है। इसका करेक्ट आंसर है पंजाब। चलिए देखते हैं कल का रिवीजन। बजट से रिलेटेड हमने कल क्वेश्चन देखे थे, तो मैं आपको बता दूं, वित्त मंत्री ने केंद्रीय बजट 2021-22 में भारत में लेह यूनिवर्सिटी बनाने का ऐलान किया। भारत की वित्त मंत्री ने इस साल के आम बजट के लिए केंद्रीय बजट मोबाइल ऐप को भी लॉन्च किया। साथ में मैं बता दूं, भारत का जो केंद्रीय बजट है 2021-22 का पहली बार बजट की सॉफ्ट कॉपी के रूप में पेश किया गया। साथ में भारत का केंद्रीय बजट 21-22 सत्र 8 अप्रैल तक दो फेजेस में चलने वाला है। इसके बारे में हमने कल अच्छे से एक्सप्लेन करके बताया था। साथ में हम बता दें कि भाई केंद्रीय बजट 21-22 में डबल टैक्स सिस्टम से अप्रवासी भारतीय एनआरआई को छूट भी दी जा सकती है। साथ में सीनियर सिटीजन के लिए स्पेशल ऐलान में 75 साल से अधिक आयु वाले लोगों को अब आईटीआर नहीं भरना होगा, तो ये बहुत अच्छी चीज़ हो गई। चलिए देखते हैं कल का प्रश्न जो हमने दिया था। कल का प्रश्न था, मिस्र के लिए भारत का अगला राजदूत निम्न में से किसे नियुक्त किया गया? बहुत सारे बच्चों ने करेक्ट आंसर लिखा था, अजित विनायक गुप्ते। बहुत सारे बच्चों ने इसका करेक्ट आंसर लिखा था, क्योंकि इसीलिए मैं उन सभी का थैंक्स करना चाहती हूँ और उम्मीद करती हूँ आज भी सभी बच्चे करेक्ट आंसर लिखेंगे। आज के क्वेश्चन की अगर हम लोग बात करें तो आज का क्वेश्चन क्या कहता है, किस देश की सेना ने तख्ता पलट करके एक साल के लिए देश में इमरजेंसी को घोषित घोषित कर दिया? तो ये चार ऑप्शन है। बहुत ज़्यादा सुर्खियों में ये क्वेश्चन रहा है, इसीलिए मुझे लगा कि भाई आप लोगों को भी पता होना चाहिए और इम्पोर्टेंट भी है। तो आई होप सब लोग करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का लिखने वाले हैं, लिखेंगे। और हाँ, अगर आप लोगों ने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो जल्दी से जल्दी अपने सभी दोस्तों को वीडियो को शेयर करें, जिससे सभी बच्चे वीडियो का लाभ उठा पाएँ। और अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें, उसके बगल में बेल आइकॉन को भी प्रेस करें, जिससे सारे नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पर मिलते जाएँ। ठीक है, और हाँ, आज का टारगेट बिल्कुल भी मत भूलिएगा भाई। आज के टारगेट की अगर हम लोग बात करें तो आज का टारगेट क्या है, 2000 प्लस लाइक्स। आई होप ये टारगेट भी सभी ज़्यादा से ज़्यादा अचीव करने वाले हैं। आज के लिए इतना ही। Thanks for watching this video. Have a good day, bye bye, take care.